नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे टिहरी रियासत के बारे में। पवार वंश में टोटल 60 राजा हुए, जिसमें से चौवन राजा टिहरी रियासत से पहले और छह राजा टिहरी रियासत में हुए। टिहरी रियासत के प्रथम राजा थे प्रद्युमन शाह के बेटे सुदर्शन शाह। उसके बाद दूसरे हुए भवानी शाह, तीसरे थे प्रताप शाह, चौथे थे कीर्ति शाह, पांचवें थे नरेंद्र शाह और छठे थे अंतिम राजा मानवेंद्र शाह। तो इस वीडियो में हम टिहरी रियासत के सभी राजाओं के शासनकाल के बारे में पॉइंट वाइज डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सुदर्शन शाह की। सुदर्शन शाह टिहरी रियासत के प्रथम और पवार वंश के पचपनवें शासक थे। अंग्रेजों ने सुदर्शन शाह पर पाँच लाख रुपए न देने के आरोप लगाकर श्रीनगर को अपने अधीन कर लिया। इसके बाद सुदर्शन शाह ने राजधानी को श्रीनगर से टिहरी स्थानांतरित की। ये तारीख थी 28 दिसंबर 1815। यूकेपीएससी और uksssc के एग्जाम में यहाँ से अक्सर क्वेश्चन बनता है, तो आपको डेट जरूर याद रखनी है, 28 दिसंबर 1815। चैतू और मड़कू कलाकारों को इस राजा द्वारा आश्रय दिया गया था, यानी कि चैतू और मड़कू कलाकार सुदर्शन शाह के दरबार में थे। सुदर्शन शाह ने ब्रज भाषा में सभासार ग्रंथ को सात खंडों में लिखा। यह स्वयं को सूरत कवि के नाम से संबोधित करता था। यहाँ से भी एक क्वेश्चन बनता है, सुदर्शन शाह स्वयं को किस नाम से संबोधित करता था? तो सूरत कवि के नाम से संबोधित करता था सुदर्शन शाह स्वयं को। टिहरी की जनता इसको बुलंदा बद्रिस कहते थे। सुदर्शन शाह ने अंग्रेज अधिकारी फ्रेजर की शिकार करते टाइम बाघ से रक्षा की थी। सुदर्शन शाह ने ही उत्तरकाशी के विश्वनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किया। सुदर्शन शाह के शासनकाल में आठूर विद्रोह होता है, जिसका नेतृत्व करते हैं बद्र सिंह असवाल, और 6 जून अठारह सौ उनसठ को इसकी मृत्यु हो जाती है। अब बात करते हैं टिहरी रियासत के अगले शासक के बारे में। टिहरी रियासत के दूसरे शासक थे भवानी शाह, जिनका कार्यकाल था अठारह सौ उनसठ से अठारह सौ इकहत्तर तक। ये टिहरी रियासत के दूसरे और पवार वंश के छप्पनवें राजा थे। हेनरी रेमजे ने टिहरी जाकर 6 सितंबर अठारह सौ उनसठ को इसे राजा घोषित किया। इसके शासनकाल में हेनरी रेमजे ने आठूर कृषकों के लिए अठारह सौ इकसठ में बारह आना बीसी भू व्यवस्था की शुरुआत की। तो यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, बारह आना बीसी की शुरुआत कब की गई? अठारह सौ इकसठ में हेनरी रेमजे के द्वारा भवानी शाह के शासनकाल में। भवानी शाह के द्वारा अठारह सौ बासठ में देवप्रयाग में संस्कृत पाठशाला की स्थापना की और दिसंबर अठारह सौ इकहत्तर में भवानी शाह की मृत्यु हो गई। तो भवानी शाह के शासनकाल में ज़्यादा कुछ हुआ नहीं, इससे आपको इतने इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखने हैं। भवानी शाह की बात करें, भवानी शाह एक सरल एवं धार्मिक किस्म का शासक था, जिसके कारण राज्य में जो है गृह क्लेश बढ़ गया था और इसको राजमाता खणेती भाइयों जैसे शेरशाह और जनता का समर्थन भी नहीं था। इसके बावजूद भी ये शासक बना हेनरी रेमजी की मदद से, क्योंकि सुदर्शन शाह ने सनद, अपने सनद में ये लिखा था कि भवानी शाह उनका उत्तराधिकारी होगा, लेकिन राजमाता खणेती जो थी वो शेरशाह को टिहरी रियासत का दूसरा राजा बनाना चाहती थी। इसके बाद हेनरी रेमजे टिहरी गए और उन्होंने ही 6 सितंबर अठारह सौ उनसठ को भवानी शाह को राजा घोषित किया। और ये एक कुशल शासक नहीं था, ये एक सरल एवं धार्मिक किस्म का शासक था, जिसके कारण ही राज्य में गृह क्लेश बढ़ गया था। ठीक है, तो ये इसके इसके शासनकाल में कुछ आपको ज़्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है, आपको बस इतने ही पॉइंट याद रखने हैं। अब बात करते हैं अगले शासक की। अगला शासक था प्रताप शाह और इसका शासनकाल था 1871 से 1886 के बीच में। वर्ष 1873 में भू व्यवस्था जुला पैमाइश इसी के समय हुई। इसने ही टिहरी मसूरी श्रीनगर राजमार्ग का निर्माण कराया और 1877 में टिहरी में प्रताप नगर की नींव इसी ने रखी। इसके बाद टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की नींव रखते हुए अठारह में टिहरी में प्रथम विद्यालय खोला। यूके ट्रिपल सी हाईकोर्ट के एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था, उत्तराखंड में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की, तो ये की थी प्रताप शाह ने। ठीक है, तो टिहरी रियासत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत की नींव डाली थी प्रताप शाह ने। यहाँ से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, तो ये पॉइंट को आपको याद रख लेना है। प्रताप शाह के तीन पुत्र थे, कीर्ति शाह, विचित्र शाह और सुरेंद्र शाह। इसने ही टिहरी में प्रताप प्रिंटिंग प्रेस खोली, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। और अठारह में टिहरी वन विभाग की स्थापना भी प्रताप शाह ने की। साथ ही साथ टिहरी में प्रथम पुलिस विभाग की स्थापना भी प्रताप शाह ने की। ये पॉइंट को भी आपको नोट डाउन कर लेना है। प्रताप शाह के शासनकाल को टिहरी रियासत का स्वर्णिम काल कहा जाता है। जैसे पवार वंश में फतेहपति शाह के शासनकाल को पवार वंश का स्वर्णिम काल कहा जाता है, उसी प्रकार से प्रताप शाह के शासनकाल को टिहरी रियासत का स्वर्णिम काल कहा जाता है, क्योंकि इसी के समय में टिहरी रियासत में काफी कार्य हुए, जैसे कि टिहरी रियासत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत और प्रिंटिंग प्रेस, पुलिस विभाग और वन विभाग की स्थापना इसी ने की थी और टिहरी रियासत में अस्पताल भी इसी ने खोले थे, तो इसलिए इसका काल जो है टिहरी रियासत का स्वर्णिम काल कहा जाता है। फरवरी अठारह सतासी में इसकी मृत्यु हो गई थी। प्रताप शाह के बाद अगले शासक थे टिहरी रियासत के कीर्ति शाह। ये टिहरी रियासत के चौथे और पवार वंश के अट्ठानवे राजा थे। इनका शासनकाल था अठारह से लेकर 1913 तक। कीर्ति शाह की संरक्षिका थी महारानी गुलेरिया। कीर्ति शाह ने अजमेर के मियो कॉलेज से शिक्षा प्राप्त की थी, यानी कि कीर्ति शाह एक शिक्षित और वेल एजुकेटेड शासक थे। कीर्ति शाह ने नेपाल के प्रधानमंत्री जंग बहादुर की पौत्री से शादी की थी और भक्त दर्शन ने कीर्ति शाह को राज ऋषि कहा है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट भी आपको याद रखना है। अठारह में अंग्रेज सरकार ने कीर्ति शाह को कंपेनियन ऑफ इंडिया की उपाधि दी और 1901 में नाइट कमांडर की भी उपाधि दी। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखने हैं। कीर्ति शाह ने टिहरी में प्रताप हाई स्कूल व हिवेट संस्कृत पाठशाला और वेदशाला का भी निर्माण किया। ये वही स्कूल है जिसकी स्थापना अठारह में प्रताप शाह ने की थी, बाद में इसको हाई स्कूल कर दिया था कीर्ति शाह ने। कीर्ति शाह ने अठारह में कीर्ति नगर की स्थापना की। कीर्ति शाह ने ही अठारह में टिहरी में घंटाघर का निर्माण करवाया, जिसकी ऊंचाई है 110 मीटर। यहाँ से यूके ट्रिपल में क्वेश्चन पूछा जाता है, टिहरी के घंटाघर का निर्माण किसने कराया, तो ये कराया था कीर्ति शाह ने। कब किया था? अठारह सौ सतानवे ईस्वी में, जिसकी ऊंचाई है 110 मीटर।
टिहरी की जनता को पहली बार बिजली की सुविधा अवगत कराई कीर्ति शाह ने। कीर्ति शाह ने ही हिंदी टाइपराइटर का भी आविष्कार किया। बैंक ऑफ गढ़वाल की स्थापना भी कीर्ति शाह के शासनकाल में हुई। इसी के समय टिहरी रियासत का पहला पाक्षिक पत्र रियासत टिहरी प्रकाशित हुआ। पाक्षिक पत्र यानी कि जो पंद्रह दिन में प्रकाशित होता है। तो ये था कीर्ति शाह के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपको सारे नोट डाउन कर लेने हैं। अब बढ़ते हैं अगले शासक की ओर। कीर्ति शाह के बाद जो अगले शासक हुए वो थे नरेंद्र शाह। नरेंद्र शाह टिहरी रियासत के पांचवें और पवार वंश के उनसठवें राजा थे, जिनका शासनकाल 1913 से 1946 तक रहा। नरेंद्र शाह ने ही नरेंद्र नगर की स्थापना की। तो आपको ध्यान रखें सभी राजाएं, प्रताप शाह ने प्रताप नगर, कीर्ति शाह ने कीर्ति नगर और नरेंद्र शाह ने नरेंद्र नगर की स्थापना की। नरेंद्र शाह की संरक्षिका थी राजमाता नेपालिया। नरेंद्र शाह ने ही नरेंद्र नगर को सड़कों से जोड़ा। नरेंद्र शाह ने प्रताप हाई स्कूल को इंटर कॉलेज बनाया। तो देखिए प्रताप शाह ने स्कूल की स्थापना की अठारह सौ तिरासी में, उसके बाद कीर्ति शाह ने उसको हाई स्कूल बनाया और इसके बाद नरेंद्र शाह ने उसको इंटर कॉलेज बनाया, ठीक है। और नरेंद्र शाह ने ही बनारस हिंदू विश्वविद्यालय को सन 1933 में कीर्ति शाह की स्मृति में एक लाख रुपए दान दिए। उसके बाद बनारस विश्वविद्यालय ने उन्नीस सौ सैंतीस में नरेंद्र शाह को एलएलडी की उपाधि दी। नरेंद्र शाह के शासनकाल में दो घटनाएं, महत्वपूर्ण घटनाएं आपको याद रखनी है। पहली है 30 मई 1930 का तिलाड़ी कांड, जिसमें दीवान चक्रधर जुयाल ने नरसंहार किया था, निहत्थी जनता पर गोलियों की बौछार कर दी थी। उस टाइम पर नरेंद्र शाह यूरोप गए हुए थे और इसी को ही, इस तिलाड़ी कांड को ही उत्तराखंड का जलिया बाग भी कहा जाता है और दीवान चक्रधर जुयाल को उत्तराखंड का जनरल डायर भी कहा जाता है। दूसरी घटना है टिहरी रियासत के लोगों के राजशाही के खिलाफ 23 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को देहरादून में टिहरी राज्य प्रजामंडल का गठन। तो टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना 23 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को देहरादून से हुई थी, जिसकी स्थापना की थी श्रीदेव सुमन ने। बाद में श्रीदेव सुमन भूख हड़ताल पर बैठ गए। 25 जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस को चौरासी दिनों की भूख हड़ताल से श्रीदेव सुमन की मृत्यु हो गई। तो ये दोनों घटनाएं, तिलाड़ी कांड और चौरासी दिनों की भूख हड़ताल के बाद श्रीदेव सुमन की मृत्यु, ये दोनों घटनाएं नरेंद्र शाह के शासनकाल में हुई। और साथ ही साथ आपको याद रखना है 1921 में पहली बार नरेंद्र शाह के शासनकाल में ही टिहरी रियासत में जनगणना हुई थी और 1938 में टिहरी रियासत में पहली बार टिहरी हाईकोर्ट की स्थापना भी नरेंद्र शाह के शासनकाल में ही हुई। बढ़ते हैं अगले शासक की ओर। अगले शासक है मानवेंद्र शाह, जो टिहरी रियासत के छठे और पवार वंश के साठवें राजा थे। इनका शासनकाल 1946 से 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास तक रहा। ये टिहरी रियासत के अंतिम राजा थे। अक्टूबर उन्नीस सौ छियालीस में महाराजा मानवेंद्र शाह को राजाधिकार मिला। 1948 में कीर्तिनगर आंदोलन में भोलूराम और नरेंद्र सकलानी शहीद हुए। तो कीर्तिनगर आंदोलन हुआ था 1948 में, जिसमें भोलूराम और नरेंद्र सकलानी शहीद हुए थे। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, कीर्तिनगर आंदोलन कब हुआ था? 1948 में। 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को टिहरी राज्य का भारतीय संघ में विलय हुआ था। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये डेट आपको याद रखनी है, 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को टिहरी राज्य का विलय हुआ था भारतीय संघ में।
ये इंपॉर्टेंट डेट है, आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए याद रखनी है। और टिहरी रियासत जो है संयुक्त प्रांत का पचासवां जिला बना था। टिहरी रियासत की राजमाता उस टाइम पे कमलेंदुमती शाह, जो कि माताजी थी मानवेंद्र शाह की और नरेंद्र शाह की पत्नी, प्रथम टिहरी सांसद चुनी गई। उन्नीस सौ अट्ठानवे में कमलेंदुमती शाह को पद्म विभूषण दिया गया, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है। और उसके बाद जो है मानवेंद्र शाह भी उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर 2004 तक आठ बार टिहरी के सांसद चुने गए। मानवेंद्र शाह की मृत्यु होती है पाँच जनवरी 2007 को। और मानवेंद्र शाह आपको याद रखने हैं टिहरी रियासत के अंतिम शासक थे, ठीक है। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है टिहरी रियासत के अंतिम शासक कौन थे, तो टिहरी रियासत के अंतिम शासक थे मानवेंद्र शाह। तो इस वीडियो में हमने टिहरी रियासत के सारे शासकों के बारे में पॉइंट बाय डिस्कस कर लिया है। अगर आपने नोट्स नहीं बनाए तो एक बार फिर से आप वीडियो देख सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं। पॉइंट वाइज इस वीडियो हमने डिस्कस किया है। टिहरी रियासत के लिए आपको बहुत सारी बुक्स पढ़ने की जरूरत नहीं है, उन बुक्स से सारी बुक्स से हमने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट सेलेक्ट करके जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सारे इस वीडियो में हमने कवर किए हैं। और वीडियो की पीडीएफ के लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप। और आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो ये था इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.